एसे भी कोई दिमाग लगा सकता पहली बार यह देख रहा हूं मैं इस तरीके से कि फुरूटों से इस तरीके से भी कुछ डिजाइन किया जाता है मुझे तो लगा था इसे खाने पीने के काम आते हैं पर यहां पर तो कुछ अरलगी बना रखा है हेलो एंड वेलकम टू न्यू ब्लॉग आज मैं जा रहा हूं देरा अल्रीगा सो अभी मैं जाएगा मैं ट्रो स्टेशन फिर वहां से जाएगा अल्रीगा थोड़ा सस्ता सामान मिलता है तो सामान खरीदने जा रहा हूं फिर दिखाते हैं उदर कैसा कैसा है हुआ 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 है हुआ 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 है तो दोस्तों ये अल्रीगा जो है ये मुरका मुरकाबात और नाइफ से लगता है दक्षिनी साइड में क्रीक टावर है जो अभी बनने वाला है यहां पर पश्चिम की तरफ से डी एटी एट रोड आए और पूरब की तरफ से डी सेवन्टी एट अल्लू बेकर अल्सिद्ध की रोड है इलाके अल्रीगा रोर्ड तक तो दोस्तों कुछ इस तरीके से यह देरा साइड काफी अच्छा है यहां पर सस्ता सामान हर चीज सस्ता सस्ता है रूम रेंट होगेरा भी काफ़ी ठीक ठाक है क्योंकि मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे छोटे-छोटे इस्टिकड देखे हैं तो पहले तो मिलेको लगता था कि सत्वा साइड में थोड़ा रहने के लिए अच्छा है बट यहाँ पे भी काफी अच्छा है क्योंकि यहाँ पे काफी सारे लेवर लोग रहते हैं तो यहाँ पे बैतरीन है और खाने पीने के लिए छोटे छोटे रेश्ट्रेंड काफी सारे है तो यहाँ पे हर तरीके का हर कंट्री का खाना एवलेबल है तरह तरह के रेश्ट्रे अधिकतर यहां पर जो है छोटे छोटे रेस्ट्रेंड ही है और घूमने के लिए ठीक ठाक है बहुत ज्यादा बड़ी-बड़ी बिल्डिंग है नहीं है बट ठीक ठाक है अगर कोई इंडिया से विजिट करना चाता है तो यहां पर मतलब सुरुवाती के दिनों में रहने के सही है बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है मेरे इसाफ से यहां पर ठीक ठाक है रूम रेंट और जिस एरुए में हम लोगळ रहते हैं वहां फोड़ा हल्का-फुल्का एक्सपेंसिव है बट मुझे लगता है किया सक्स्टा है यहां पर खाने-पीने की हर एक जगे की कनेक्टिविटी अच्छी है बस टेक्सी मेट्रो सब है इधर कर दो खूच्छी अच्छी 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 है जड़ एंग कर दो दो । झाल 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 झाल